आज खुर्शीद अकबर साहब के एक शेर से अपनी बात शुरू करते हैं। सरों पर ताज रखे थे, कदम पर तख्त रखा था, वो कैसा वक्त था, मुट्ठी में सारा वक्त रखा था। एक वक्त तो था जब jharkhand में रघुवर और रघुवर के नाम से jharkhand की सियासत का सूर्योदय और सूर्यास्त हुआ करता था। रघुवर तब jharkhand भाजपा के इकलौते ऐसे नेता थे जिनकी पुलिस के सीनियर अधिकारियों को मंच से ही झिड़कने और अपने ही समक्ष नेताओं को बगावती तेवर दिखाने के लिए याद किया जाता रहेगा। निसंदेह jharkhand के पहले गैर आदिवासी मुख्यमंत्री रघुवर दास ने jharkhand की आधारभूत संरचना यानी इंफ्रास्ट्रक्चर में बड़े बदलाव किए हैं। जो पक्की सड़कें गांव-गांव तक पहुंचाई हैं, उसे न सिर्फ भाजपा के कार्यकर्ता बल्कि विपक्षी पार्टियों के नेता तक कबूल करते हैं। चुनावी सीजन आ रहा है, लेकिन इन दिनों रघुवर की कहीं चर्चा नहीं है। हो सकता है भाजपा को jharkhand में अपना पहला गैर आदिवासी मुख्यमंत्री बनाने का सबक मिल चुका हो। शायद यही वजह रही कि पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास की दूर दूर तक कोई चर्चा नहीं। पर रघुवर कैबिनेट के पांच मंत्रियों की इन दिनों खूब चर्चा बीती शाम से ही चल रही है। और चर्चा ऐसी वैसी नहीं कि सिर्फ यह चर्चा राजधानी रांची तक सीमित हो। चर्चा तो ऐसी है कि jharkhand के हर अखबार ने छह छह कॉलम में रघुवर के पांचों मंत्रियों की तस्वीर के साथ विस्तृत रिपोर्ट छापी है। सबसे पहले तो यह समझते हैं कि रघुवर सरकार के पांच मंत्रियों की चर्चा क्यों है। हुआ यह कि कल कैबिनेट की बैठक हुई। बैठक में यूं तो कई महत्वपूर्ण प्रस्तावों को मंजूरी मिली, पर एक प्रस्ताव ऐसा था जिसमें रघुवर सरकार में शामिल पांच मंत्रियों के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति की जांच के लिए भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो यानी एसीबी को प्रारंभिक जांच दर्ज करने की अनुमति दे दी गई। हेमंत कैबिनेट के इस फैसले से भाजपा के चर्चित पांच नेताओं की नींद उड़ गई है। पांच नेता यानी रघुवर कैबिनेट में शामिल पांच मंत्री थे। कौन-कौन? अमर कुमार बाउरी, रणधीर सिंह, डॉक्टर nira yadav, लुइस मरांडी और nilkanth singh munda. असल में हुआ यह कि jharkhand हाईकोर्ट में पंकज कुमार यादव नामक व्यक्ति ने साल 2020 में रघुवर सरकार में शामिल इन पांचों पूर्व मंत्रियों पर आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने का आरोप लगाते हुए जांच के लिए पीआईएल दायर कर दिया था। jharkhand हाईकोर्ट ने इस पीआईएल पर सुनवाई की और अंततः अपने आदेश में मामले को गंभीर बताते हुए राज्य सरकार यानी हेमंत सरकार को जांच के बाद जरूरी कार्रवाई करने का आदेश दे दिया। हाईकोर्ट के आदेश के बाद मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने एसीबी यानी एंटी करप्शन ब्यूरो को जांच के आदेश दे दिए। एसीबी ने पंकज कुमार यादव द्वारा इन पांचों पूर्व मंत्रियों पर लगाए गए आरोपों का सत्यापन किया, जिसके बाद एसीबी यानी एंटी करप्शन ब्यूरो ने राज्य सरकार से इन पांचों पूर्व मंत्रियों के खिलाफ पीई यानी प्रारंभिक जांच की अनुमति की मांग की थी, ताकि इस मामले को लेकर विस्तृत जांच की जा सके। कल बीती शाम ही महाधिवक्ता की राय लेने के बाद हेमंत कैबिनेट ने इन पांचों पूर्व मंत्रियों पर एसीबी को पीई यानी प्रारंभिक जांच दर्ज करने पर मुहर लगा दी है, जिसके बाद तो इस मामले को लेकर खुद jharkhand भाजपा प्रदेश अध्यक्ष babulal marandi hemant soren पर अत्यधिक हमलावर हो गए हैं। अब आपको सिलसिलेवार ढंग से समझाते हैं कि रघुवर सरकार के इन पांचों पूर्व मंत्री मसलन amar bauri, रणधीर सिंह, nira yadav, लुइस मरांडी और nilkanth singh munda की संपत्ति में असलियत में कितना उछाल आया है कि पंकज कुमार यादव नामक युवक ने, व्यक्ति ने हाईकोर्ट में इन मंत्रियों के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति मामले में पीआईएल दाखिल कर दी। असल में साल 2014 और साल 2019 के विधानसभा चुनाव के दौरान जो शपथ पत्र इन नेताओं ने चुनाव आयोग में दाखिल किए थे, उस शपथ पत्रों में इन नेताओं की संपत्ति में एक से लेकर 1120 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी पाई गई है और ये बढ़ोतरी खुद इन्हीं नेताओं द्वारा दिखाई गई है। इतना कुछ समझ ही रहे हैं तो आगे भी समझिए कि आखिर नेताओं की 2014 से लेकर 2019 के बीच संपत्ति में किस हद तक वृद्धि हुई है। पहला नाम amar bauri है। amar bauri से ही शुरू करते हैं। चंदन कियारी से भाजपा विधायक amar bauri रघुवर सरकार में राजस्व निबंधन, भूमि सुधार एवं पर्यटन, कला संस्कृति, खेलकूद एवं युवा कार्य विभाग के मंत्री थे। उन्होंने साल 2014 के विधानसभा चुनाव के नॉमिनेशन के दौरान चुनाव आयोग को जो शपथ पत्र दिए थे, उसमें उन्होंने बताया था कि उनके पास कुल सात लाख तैंतीस हजार की संपत्ति है। यह 2014 की बात है। फिर पांच बरस बाद जब 2019 का विधानसभा चुनाव आया, तब जब amar bauri ने चुनाव आयोग में शपथ पत्र दाखिल किया, उसमें ही उन्होंने यह बताया कि उनकी कुल संपत्ति सात लाख तैंतीस हजार से बढ़कर नवासी लाख इकतालीस हजार रुपए की हो गई है। यानी 2014 में मात्र सात लाख तैंतीस हजार और पांच बरस बाद 2019 में amar bauri की संपत्ति नवासी लाख इकतालीस हजार, यानी बीते पांच सालों में amar bauri की संपत्ति में कुल बढ़ोतरी हुई एक हजार एक सौ बीस प्रतिशत की। इतना तो सेंसेक्स नहीं उछाल मारता है जितना भाजपा के amar bauri की संपत्ति ने उछाल मारा है। ये तो एक मंत्री का डाटा है, यही नहीं, अभी और सुनिए, आगे और चार मंत्री अभी बाकी हैं। रघुवर दास की सरकार में दूसरे मंत्री थे सारठ से भाजपा विधायक रणधीर सिंह। रणधीर सिंह को रघुवर सरकार में कृषि मंत्रालय दिया गया था। jharkhand जैसे कृषि प्रधान राज्य का विकास रघुवर दास के कार्यकाल में कितना हुआ यह तो नहीं पता, पर jharkhand के पूर्व कृषि मंत्री रणधीर सिंह का खूब आर्थिक विकास हुआ है। यह हम नहीं कह रहे, बल्कि उनके संपत्ति के आंकड़े ही इसकी गवाही देते हैं। साल 2014 में चुनाव आयोग में सारठ विधायक रणधीर सिंह ने अपने शपथ पत्र में अपनी संपत्ति का जो ब्यौरा चुनाव आयोग को दिया था, उसके मुताबिक 2014 में उनकी संपत्ति कुल संपत्ति थी अठहत्तर लाख पंचानवे हजार की। फिर पांच बरस बाद जब 2019 का विधानसभा चुनाव आया, तब जब रणधीर सिंह ने चुनाव आयोग में शपथ पत्र दाखिल किया, उसमें उन्होंने बताया कि उनकी कुल संपत्ति अठहत्तर लाख पंचानवे हजार से बढ़कर पांच करोड़ छह लाख रुपए की हो गई है। यानी 2014 में जो संपत्ति अठहत्तर लाख पंचानवे हजार की थी, वो संपत्ति पांच सालों में ही पांच करोड़ छह लाख रुपए की हो गई। यानी बीते पांच सालों के दरमियान सारठ विधायक रणधीर सिंह की संपत्ति में कुल बढ़ोतरी हुई 541% की। जिस व्यक्ति ने अपने मंत्रित्व काल के दौरान अपनी संपत्ति में 541% की बढ़ोतरी की हो, वो भरी महफिल में झूम के नहीं नाचेगा तो आखिर कैसे नाचेगा? खैर, सियासत में नाचने नचाने का सिलसिला तो चलता ही रहता है, और अगर jharkhand में हो तो मांदर की थाप पर नाचने का मजा ही कुछ अलग है। खैर, अब तीसरे पूर्व मंत्री पर भी चलते हैं। रघुवर सरकार में तीसरे मंत्री थी nira yadav. nira yadav कोडरमा से भाजपा विधायक हैं। 2014 में भाजपा की सरकार बनने पर nira yadav को रघुवर कैबिनेट में शिक्षा मंत्रालय दिया गया था। nira yadav ने साल 2014 के विधानसभा चुनाव के नॉमिनेशन के दौरान चुनाव आयोग को जो शपथ पत्र दिए थे, उसमें उन्होंने बताया था कि उनके पास कुल अस्सी लाख उनसठ हजार की संपत्ति है। यह 2014 की बात है। फिर पांच बरस बाद जब 2019 का विधानसभा चुनाव आया, तब जब कोडरमा विधायक nira yadav ने चुनाव आयोग में शपथ पत्र दाखिल किया, उसमें उन्होंने ही बताया कि उनकी कुल संपत्ति अस्सी लाख उनसठ हजार से बढ़कर तीन करोड़ पैंसठ लाख की हो गई है। यानी 2014 में अस्सी लाख उनसठ हजार और पांच साल बाद 2019 में nira yadav की संपत्ति तीन करोड़ पैंसठ लाख। यानी बीते पांच सालों में nira yadav की संपत्ति में कुल बढ़ोतरी हुई तीन सौ तिरपन प्रतिशत की। jharkhand के बेरोजगार बेकार में परेशान हैं। झारखंडी बेरोजगारों को चाहिए कि वे वर्तमान व पूर्व मंत्रियों से संपत्ति बढ़ाने का क्रैश कोर्स ज्वाइन कर लें। अपने अपने विधायकों और मंत्रियों को आवेदन दें कि संपत्ति बढ़ाने के अर्थशास्त्र वाले फ्री कोचिंग क्लासेस में झारखंडी बेरोजगारों को इनरोलमेंट में 10% का अतिरिक्त आरक्षण मिल जाए। बहरहाल, बाकी दो और पूर्व मंत्री बचे हैं जिनकी संपत्ति को लेकर अब acb hemant soren की मंजूरी के बाद आगे ईडी की रेड से भी तीव्रतर गति से जांच का दायरा बढ़ाएगी। रघुवर सरकार के, रघुवर दास के कैबिनेट की चौथी मंत्री थी लुइस मरांडी। लुइस मरांडी समाज कल्याण मंत्री थी। लुइस मरांडी ने साल 2014 के विधानसभा चुनाव के नॉमिनेशन के दौरान चुनाव आयोग को जो शपथ पत्र दिए थे, उसमें उन्होंने बताया था कि उनके पास कुल दो करोड़ पच्चीस लाख की संपत्ति है। यह 2014 की बात है। फिर पांच बरस बाद जब 2019 का विधानसभा चुनाव आया, तब जब लुइस मरांडी ने चुनाव आयोग में शपथ पत्र दाखिल किया, उसमें ही उन्होंने बताया कि उनकी कुल संपत्ति दो करोड़ पच्चीस लाख से बढ़कर नौ करोड़ छह लाख रुपए हो गई है। यानी 2014 में दो करोड़ पच्चीस लाख और पांच साल में यानी 2019 में लुइस मरांडी की संपत्ति नौ करोड़ छह लाख। यानी बीते पांच सालों में लुइस मरांडी की संपत्ति में कुल बढ़ोतरी हुई 303% की। लुइस मरांडी की समाज कल्याण में भागीदारी कितनी रही यह तो नहीं पता, पर आर्थिक कल्याण में जो उनकी भागीदारी रही है उसका पता अब acb लगा रही है। अब आखिर में बात करते हैं रघुवर सरकार के पांचवें पूर्व मंत्री व खूंटी से भाजपा विधायक nilkanth singh munda की।
nilkanth singh munda ग्रामीण विकास मंत्री हुआ करते थे रघुवर सरकार में। उन्होंने साल 2014 के विधानसभा चुनाव के नॉमिनेशन के दौरान चुनाव आयोग को जो शपथ पत्र दिए, उसमें उन्होंने बताया कि उनके पास कुल एक करोड़ छियालीस लाख की संपत्ति है। ये 2014 की बात है। फिर पांच बरस बाद 2019 का विधानसभा चुनाव आया, तब जब nilkanth singh munda ने चुनाव आयोग में शपथ पत्र दाखिल किया, उसमें उन्होंने बताया कि उनकी कुल संपत्ति एक करोड़ छियालीस लाख से बढ़कर चार करोड़ पैंतीस लाख हो गई है। यानी 2014 में एक करोड़ छियालीस लाख और पांच साल बाद 2019 में nilkanth singh munda की संपत्ति चार करोड़ पैंतीस लाख। यानी बीते पांच सालों में nilkanth singh munda की संपत्ति में कुल बढ़ोतरी हुई एक सौ अंठानवे प्रतिशत की। जाते जाते एक और डेटा देख लीजिए। भाजपा विधायक amar bauri की पांच सालों के अंदर संपत्ति बढ़ी बिरासी लाख आठ हजार। भाजपा विधायक रणधीर सिंह की पांच सालों के अंदर संपत्ति बढ़ी चार करोड़ सत्ताईस लाख। भाजपा विधायक nira yadav की पांच सालों के अंदर संपत्ति बढ़ी दो करोड़ पचासी लाख। भाजपा विधायक लुइस मरांडी की पांच सालों के अंदर संपत्ति बढ़ी छह करोड़ इक्यासी लाख। और आखिर में भाजपा विधायक nilkanth singh munda की संपत्ति बढ़ी दो करोड़ नवासी लाख। तो आज, आज के इस वीडियो में The Fourth Pillar ने आपको बाकायदा सिलसिलेवार ढंग से यह बताने की कोशिश की है कि किस नेता की, यानी किस मंत्री की, जिन पर अभी एसीबी अब जांच करने जा रही है, जिसकी जांच को लेकर अब हेमंत मंत्रिमंडल से मंजूरी मिल चुकी है कि एसीबी अब उसकी जांच करेगी, उन तमाम पांचों मंत्रियों के, पूर्व मंत्रियों की संपत्ति का पूरा ब्यौरा हमने आपके सामने रखा है। हमने ये भी बताया कि 2014 में उनकी कितनी संपत्ति थी, हमने यह भी बताया कि 2019 में उनकी कितनी संपत्ति बढ़कर हुई, हमने यह भी बताया कि कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई। हमने इसके साथ साथ यह भी एडिशनल इंफॉर्मेशन दिया कि 2014 और 2019 के बीच कुल संपत्ति उनकी कितनी बढ़ गई, कितने करोड़ की बढ़ गई, ये पूरी जानकारी हमने आपको दे दी है। The Fourth Pillar पिछले कुछ दिनों से लगातार jharkhand के विधायकों के, मंत्रियों की संपत्ति, उनकी पढ़ाई लिखाई, उनके ऊपर दर्ज आपराधिक मामले, उन सब की जानकारी दे रहा है। हमारा मोटिव बस एक है, सिंगल है। हम चाहते हैं कि jharkhand की जो जनता है, जो दर्शक है, जो आने वाले दिनों में लोकसभा और विधानसभा चुनाव में मतदान करेगी, वो अपने सांसद और विधायक के बारे में पूरी जानकारी हासिल करे कि उनके नेता के ऊपर कितने आपराधिक मामले दर्ज हैं, वे कितनी पढ़ाई लिखाई किए हैं, इसके अलावा उनकी संपत्ति कितनी है और पिछले पाँच दस सालों के दौरान उनकी संपत्ति किस रफ्तार से बढ़ रही है। ये सारी जानकारी जरूरी है एक मतदाता के लिए, ताकि वो फैसला कर सके, वो तय कर सके कि उसका विधायक भ्रष्टाचारी है या उसका विधायक आदर्श विधायक है। आज एसीबी की जांच तो अब शुरू हो जाएगी, कल हेमंत मंत्रिमंडल ने इसको मंजूरी दे दी है, लेकिन इसके बाद अब ये देखना होगा कि ये केस अब आगे कौन सा मोड़ लेता है, किस तरफ रुख करता है। जो भी रुख, जो भी पड़ाव इस पूरे केस में आएंगे, उस तमाम पड़ावों की जानकारी The Fourth Pillar आपको लगातार देता रहेगा। आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को अन्य लोगों तक शेयर करें और अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो The Fourth Pillar का जो पेज है उस पेज को आप फॉलो कर लें। यूट्यूब पे देख रहे हैं तो उसे सब्सक्राइब कर लें। बाकी मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं The Fourth Pillar और कैमरे के पीछे हैं अभिषेक कुमार। शुक्रिया। अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।